हेलो बच्चा लोग, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और जहाँ होंगे बहुत मस्त होंगे। तो आज के वीडियो में हम लोग class 12 के लिए जनन स्वास्थ्य चैप्टर लेके आए हुए हैं। इस चैप्टर के हम लोग महत्वपूर्ण प्रश्नों की एक श्रृंखला के द्वारा इस चैप्टर को रिवीजन करेंगे। ये प्रश्न आगामी परीक्षाओं में बार बार परीक्षाओं में बार बार पूछे गए हैं और साथ साथ आगामी परीक्षाओं में आने की इनकी संभावना भी बहुत ज़्यादा है। और मैं आपसे वादा करता हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से जो भी प्रश्न बताए जाएंगे उनके एग्जाम में आपको मिलने की संभावनाएं हंड्रेड परसेंट है। तो फटाफट आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। जो वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा लोगों के बीच में इसको शेयर करें। तो सबसे पहले उन महत्वपूर्ण प्रश्नों को देख लेते हैं जो परीक्षाओं में पूछे गए हैं। तो सबसे पहले प्रश्न आता है आपके सामने, बंधता क्या है, ठीक है ना। इससे कई क्वेश्चन पूछे गए हैं। सहायक जनन प्रौद्योगिकियां जिसमें IVF आता है, ZIFT आता है, IUT आता है, ZIFT आता है और ICSI आता है। इन सारे क्वेश्चनों, इनके सबके फुल फॉर्म पूछे गए हैं, इनकी विधियां पूछी गई हैं। अगर आप अनसॉल्व सॉल्व कर रहे होंगे तो आपको ये क्वेश्चन मिल रहे होंगे। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो उल्बेधन यानी एमनियोसेंटेसिस से है। उसके बाद MTP यानी सगर्भता का चिकित्सकीय समापन। देन जो क्वेश्चन परिवार नियोजन की विधियां, ये क्वेश्चन ऐसा है जो आपको हर एक अनसॉल्व में अवश्य मिला होगा। तो फटाफट इन्हीं क्वेश्चनों को हम लोग यहाँ पर तैयार करने की कोशिश करते हैं और साथ साथ पूरे चैप्टर का रिवीजन करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं बंध्यता क्या है, ठीक है, बंध्यता की बात करते हैं। और बंध्यता से क्वेश्चन पूछे गए हैं और साथ साथ इसके उपाय भी पूछे गए हैं। तो बंध्यता क्या है? यदि कोई दंपत्ति असुरक्षित यौन संबंध स्थापित करने के बाद भी बच्चों को जन्म देने में असमर्थ है तो इस दशा को बंध्यता कहते हैं। अब असुरक्षित यौन संबंध का मतलब है कि वो दंपत्ति किसी प्रकार की परिवार नियोजन विधियों का प्रयोग नहीं कर रहा है, उसके बाद भी अगर बच्चों को जन्म देने में असमर्थ है तो इस दशा को बंध्यता कहते हैं और ऐसे दंपत्तियों को बंध दंपत्ति कहते हैं। बंध्यता के कारण भी बहुत हो सकते हैं, मानसिक कारण हो सकता है, शारीरिक कारण हो सकता है, मनोवैज्ञानिक कारण हो सकता है, साथ साथ कुछ औषधि यानी दवाइयों का जो साइड इफेक्ट है उसका कारण भी बंध्यता का हो सकता है। अब बंध दंपतियों के लिए मेडिकल साइंस ने कुछ ऐसी तकनीक का विकास किया हुआ है जिनके द्वारा वो बच्चों का सुख सुख प्राप्त कर सकते हैं और वो तकनीक कहलाती हैं सहायक जनन प्रौद्योगिकियाँ। वो तकनीक क्या कहलाती हैं? वो कहलाती हैं सहायक जनन प्रौद्योगिकियाँ। तो अब हम लोग देखेंगे सहायक जनन प्रौद्योगिकी को, ठीक है। चलिए, अब ये सहायक जनन प्रौद्योगिकी क्या है, ठीक है। तो सहायक जनन प्रौद्योगिकी में जो सबसे महत्वपूर्ण प्रौद्योगिकी है वो है IVF, ठीक है। IVF, IVF का अच्छा, इसको इन चैप्टर से क्वेश्चन मतलब इन सहायक जनन प्रौद्योगिकियों के फुल फॉर्म भी पूछे जाते हैं। तो अगर हम IVF की बात करें तो IVF में आई फॉर होता है इन, वी फॉर होता है विट्रो और एफ फॉर होता है फर्टिलाइजेशन। इन विट्रो फर्टिलाइजेशन इसका मतलब होता है, इन माने होता है में, विट्रो माने होता है कांच और फर्टिलाइजेशन माने होता है निषेचन, यानी इसको बोलते हैं कांच में निषेचन। अर्थात टेस्ट ट्यूब मेथड भी इसी प्रोसेस को बोलते हैं, इसी प्रोसेस को हम लोग टेस्ट ट्यूब मेथड भी बोलते हैं। और आप लोग कमेंट में हमें कमेंट करके बताएं कि पहली टेस्ट ट्यूब बेबी का क्या नाम था। अच्छा, होता क्या है कि इस विधि में, इस विधि में किसी दाता स्त्री या पत्नी के अंडाणु एवं किसी दाता पुरुष या पति के शुक्राणु को प्रयोगशाला में अनुकूल परिस्थितियों में निषेचित कराया जाता है। अब जब निषेचित हो जाता है तो युग्मनज का निर्माण होता है। उस युग्मनज को स्थापित करने के आधार पर इनको दो भागों में विभाजित किया गया, यानी ivf को दो भागों में विभाजित किया गया। पहला है ZIFT, ठीक है ना, पहला क्या है ZIFT, और दूसरा है IUT, ठीक। पहला है ZIFT और दूसरा है IUT। तो पहले हम लोग ZIFT को देखते हैं। तो ZIFT का फुल फॉर्म हुआ Z for zygote, I for intra, F for fallopian और T for transfer. Zygote intra fallopian transfer. होता क्या है, यदि निषेचन के पश्चात जो जाइगोट बना है वो आठ ब्लास्टोमियर से कम का है, अगर निषेचन के पश्चात जो जाइगोट बना है वो आठ ब्लास्टोमियर से कम का है तो इसे सीधे फैलोपियन ट्यूब में स्थापित कर देते हैं और इस विधि को हम लोग बोलते हैं ZIFT, ठीक। IUT क्या है? IUT I for intra, U for uterine और टी फॉर ट्रांसफर। यदि जाइगोट आठ ब्लास्टोमियर से अधिक का है, यदि जाइगोट आठ ब्लास्टोमियर से अधिक का है तो इसे गर्भाशय में स्थापित करते हैं और यह क्रिया कहलाती है IUT यानी इंट्रायूटेराइन ट्रांसफर, ठीक है। नेक्स्ट इसके बाद हम लोग देखते हैं GIFT। सेशन को लाइक करते चलिए और वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब करते चलिए। साथ साथ अगर आपको लग रहा है कि ये आपके बेनिफिशियल है तो आप अपने इसको फ्रेंड सर्किल में भी शेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं Z I F G I F T, तो जी फॉर होता है गैमीट, आई फॉर होता है इंट्रा, एफ फॉर होता है फेलोपियन और टी फॉर होता है transfer. Gamete intra fallopian transfer. तो यह विधि उन स्त्रियों के लिए उपयुक्त है जो अंडाणु उत्पन्न करने में अक्षम है। अक्षम का मतलब है कि ऐसी स्त्रियां जो गैमीट्स, यानी गैमीट्स क्या होते हैं, फीमेल गैमीट्स होते हैं ओवा, यानी अंडाणु को उत्पन्न करने में अक्षम है, परंतु भ्रूण के परिवर्धन के लिए उपयुक्त वातावरण दे सकते हैं, भ्रूण के विकास के लिए सही दशा दे सकते हैं, भ्रूण के विकास हेतु सही है, उनको उपयुक्त वातावरण दे सकते हैं। तो ऐसी दशा में किसी दाता स्त्री के अंडाणु को उस स्त्री के फैलोपियन नलिका में स्थापित कर देते हैं। किसी दाता स्त्री के अंडाणु को, अंडाणु मीन्स हो गया गैमीट, किसी दाता स्त्री के गैमीट्स को उस स्त्री के फैलोपियन ट्यूब में स्थापित कर देते हैं और ये प्रोसेस कहलाता है गैमीट इंट्रा फैलोपियन ट्रांसफर, ठीक है। इसके बाद हम लोग देखते हैं, इसके बाद हम लोग देखते हैं ICSI, intracytoplasmic sperm injection. ICSI intracytoplasmic sperm injection. अब इसमें क्या होता है, इसमें शुक्राणु को सीधे ही अंडाणु में प्रवेश करा दिया जाता है, ठीक। और उसके बाद आता है IUI, ठीक है। IUI क्या है, IUI को बोलते हैं इंट्रा यूटेराइन इंसेमिनेशन यानी कृत्रिम वीर्य सेचन, ठीक। या ये विधि किसके लिए दी जाती है? यह विधि उन पुरुषों के लिए कारगर है या काम में ली जाती है जो प्राकृतिक रूप से वीर्य को योनि में नहीं पहुंचा पाते हैं, इसलिए इसे एआई यानी आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन भी कहते हैं, यानी आईयूआई को ही एआई यानी आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन भी कहते हैं। नेक्स्ट इसके बाद हम लोग देखते हैं उल्ब बेधन। क्या है? उल्ब बेधन। अब ये उल्ब बेधन क्या है इसको समझ लो। उल्ब बेधन, ठीक, इसी को बोलते हैं एमनियोसेंटेसिस, और आपको क्वेश्चन इससे बहुत मिलेंगे। या पीडीपी, पीडीटी का मतलब होता है पेरेंटल डायग्नो डायग्नोटिक डायग्नोस्टिक ट्रीटमेंट, यानी जन्म पूर्व भ्रूण रोग लक्षण ज्ञात करने की तकनीक होती है। यानी अगर किसी गर्भस्थ शिशु में कोई भ्रूण से संबंधित कोई अनुवांशिक या कोई गुणसूत्री विकार है तो उस विकार को जानने के लिए इस विधि का प्रयोग करते हैं। होता क्या है कि गर्भस्थ शिशु के चारों ओर एक गुहा पाई जाती है, यानी एक कैविटी होती है, और उस गुहा को हम लोग बोलते हैं एमनियोटिक गुहा। गर्भस्थ शिशु के चारों ओर एक गुहा पाई जाती है जिसे हम लोग एमनियोटिक गुहा बोलते हैं, और इस गुहा में क्या होता है, एक द्रव भरा होता है जिसको हम लोग बोलते हैं एमनियोटिक द्रव। अब इस द्रव को उदर गुहा के निचले भाग से सिरेंज के माध्यम से बाहर निकाल लेते हैं, लगभग बीस से पच्चीस एम एल, लगभग बीस से पच्चीस या दस से बीस एम एल निकाल लेते हैं, ठीक है, लगभग दस से बीस एम एल इसको बाहर निकाल लेते हैं, जिसमें उस भ्रूण से संबंधित क्या होती है, कोशिकाएं होती हैं। उन कोशिकाओं द्वारा हम भ्रूण में अनुवांशिक रोग व गुणसूत्री विकार का पता लगाते हैं। लेकिन अब हो क्या रहा है कि भारतवर्ष में हो क्या रहा है कि इस विधि का प्रयोग प्रसव पूर्व लिंग की जांच में भी किया जाने लगा कि बच्चा अगर फी, फीमेल है तो उसको डिस्ट्रॉय कर देते हैं, तो प्रसव पूर्व लिंग की जांच में इसका प्रयोग होने लगा, इसलिए इसको बैन कर दिया गया, उल्बेधन को बैन कर दिया गया। आप देख सकते हैं चित्र के माध्यम से कि इस तरीके से होता है ये ये तो ये एक्चुअली क्या है, ये आप देख पा रहे होंगे कि ये एमनियोटिक गुहा है और इसके अंदर ये एमनियोटिक द्रव भरा हुआ है, और इसी एमनियोटिक द्रव को इस सिरेंज के माध्यम से हम लोग बाहर निकाल लेते हैं। और जब बाहर निकालते हैं तो इसमें क्या होता है, इससे रिलेटेड कोशिकाएं होती हैं, और उन कोशिकाओं का क्या करते हैं हम लोग, उन कोशिकाओं द्वारा हम लोग विभिन्न प्रकार के जो भ्रूण में रोग है जैसे अनुवांशिक रोग और गुणसूत्री विकारों का पता लगा लेते हैं। तो ये एमनियोसेंटेसिस या उल्बेधन कहलाता है, ठीक। चलो इसके बाद हम लोग देखते हैं जो नेक्स्ट क्वेश्चन महत्वपूर्ण क्वेश्चन है वो है आपका परिवार नियोजन की विधियाँ, ठीक है, परिवार नियोजन की विधियाँ, परिवार नियोजन की विधियाँ, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखें कि परिवार नियोजन की जो विधियाँ होती हैं वो मुख्यतः दो प्रकार की होती हैं, ठीक। परिवार नियोजन की जो विधियाँ होती हैं उनको मुख्यतः दो भागों में विभाजित कर दिया गया है, ठीक है। नंबर एक होती है स्थायी विधि, स्थायी विधि, और दूसरी होती है अस्थायी विधि, दूसरी क्या होती है? अस्थायी विधि होती है। ठीक है, एक होती है स्थायी विधि और दूसरी होती है अस्थायी विधि। ठीक, अब दोनों में फर्क क्या है? तो सबसे पहले हम लोग अस्थायी विधि का अध्ययन करेंगे। अब अस्थायी विधि क्या होती है? तो देखिए अस्थायी विधि में क्या क्या आता है। अस्थायी विधि में मोस्टली हम अगर डिवाइड करें तो सबसे पहले इसमें आती है प्राकृतिक विधि। प्राकृतिक विधि नंबर एक पर आती है प्राकृतिक विधि। उसके बाद नंबर दो पर आती है रोध विधि, रोध विधि। नंबर तीन पर आती है, नंबर तीन पर आती है रासायनिक विधि। और नंबर चार पर आती है IUD, जिसको बोलते हैं इंट्रायूटेराइन डिवाइस, अंतःगर्भाशयी युक्तियाँ। ठीक है, क्या बोलते हैं? अंतःगर्भाशयी युक्तियाँ। प्राकृतिक विधि में क्या होता है बेटा? प्राकृतिक विधि में सबसे पहले आती है आपकी आवधिक संयम। प्राकृतिक विधि में सबसे पहले आती है आवधिक संयम और दूसरे आती है स्तनपान अनार्तव। ठीक है, दोनों के बारे में समझ लेते हैं। आवधिक संयम क्या होता है, पहले इसको समझते हैं कि आवधिक संयम होता क्या है। तो सबसे पहले इसमें हम देखते हैं कि जो मासिक चक्र है, तो मासिक चक्र के मासिक चक्र के दसवें दिन से लेकर दसवें दिन से लेकर दसवें दिन से लेकर सत्रहवें दिन तक, दसवें दिन से लेकर मासिक चक्र के दसवें दिन से लेकर सत्रहवें दिन तक क्या सहवास से बचना चाहिए, यानी उस समय सेक्सुअल इंटरकोर्स से बचना चाहिए। ठीक है, इसको बोलते हैं आवधिक संयम, यानी मासिक चक्र के दसवें दिन से लेकर सत्रहवें दिन तक सहवास से बचना चाहिए, क्योंकि ये जो समय होता है ये असुरक्षित समय होता है। इस समय ओव्यूलेशन होता है, यानी अंडोत्सर्ग होता है, इसलिए निषेचन की संभावनाएं सबसे ज़्यादा होती हैं, इसलिए इस समय से, इस समय सहवास नहीं करना चाहिए। इसी को हम लोग बोलते हैं आवधिक संयम। ठीक है, लिखेंगे कैसे कि मासिक चक्र के दसवें दिन से लेकर सत्रहवें दिन तक सेक्सुअल इंटरकोर्स यानी सहवास से बच, सहवास से बचना चाहिए, क्योंकि यह समय असुरक्षित होता है, क्योंकि इसी समय अंडोत्सर्ग की क्रिया होती है और एक परिपक्व अंडा अंडाशय से बाहर निकलता है, जिससे निषेचन की संभावनाएं सौ प्रतिशत बढ़ जाती हैं। उसके बाद बात करते हैं स्तनपान अनार्तव। इसका मतलब होता है जब कोई स्त्री अपने शिशु को स्तनपान करा रही होती है तो उस समय अंडोत्सर्ग की प्रक्रिया नहीं होती है, उस समय अंडोत्सर्ग की प्रक्रिया नहीं होती है। लेकिन ये जो समय होता है ये सिक्स मंथ का होता है, यानी छः महीने का होता है। और कंडीशन ये है कि इस छः महीने जो स्त्री, जो बच्चा है वो पूर्ण रूपेण अपने माँ के दूध पर निर्भर होगा, यहाँ तक कि वो जल भी यानी पानी भी ग्रहण नहीं करेगा। तो इसको हम लोग बोलते हैं स्तनपान अनार्तव। उस समय ओव्यूलेशन नहीं होता है और निषेचन की संभावनाएं नहीं होती है। अब अगर हम रोध विधि की बात करें तो इस विधि में कुछ भौतिक कारक होते हैं, जैसे जिनके द्वारा शुक्राणुओं को अंडाणुओं से मिलने से रोका जाता है। भौतिक कारण, भौतिक युक्तियाँ होती हैं जिनके द्वारा शुक्राणु को अंडाणु से मिलने से रो, रोका जाता है। उसके लिए जैसे बोल सकते हैं, जैसे आपका निरोध हो गया, ठीक है, ये आती है रोध विधि में। और रासायनिक विधि में क्या होता है, रासायनिक विधि में बेटा कुछ रसायन जैसे प्रोजेस्ट्रॉन, प्रोजेस्ट्रॉन, इन रसायनों को मुखीय गोली के रूप में, किसके रूप में, मुखीय गोली, जिसको हम लोग पिल्स बोलते हैं, मुखीय गोली के रूप में स्त्रियों द्वारा ग्रहण किया जाता है। ये गोलियां, यानी ये गोलियां क्या करती हैं, अंडोत्सर्ग की प्रक्रिया को कम कर देती हैं, अंडोत्सर्ग की प्रक्रिया को रोक देती हैं, जिससे एक मैच्योर एग बाहर नहीं निकलता और निषेचन की संभावनाएं नहीं होती हैं। अगर उदाहरण पूछा जाए तो आपके सिलेबस में जो है वो है सहेली, ठीक है ना, सहेली, क्योंकि ये लखनऊ में बनती है, ठीक। और ये एक, उसके बाद एक है माला डी, ठीक है। ये क्या है, ये है आपकी रासायनिक विधि, और इनको हम लोग ओरल पिल्स या मुख्य गोली कहते हैं। उसके बाद बात करते हैं IUD. अब ये IUD क्या है, IUD होता है इंट्रा यूटेराइन डिवाइस, यानी कुछ ऐसी युक्तियों को हम लोग प्रशिक्षित नर्सों द्वारा योनि मार्ग में स्थापित कर देते हैं, जो कि शुक्राणुओं की क्रियाशीलता को बंद कर देते, धीमी कर देती है, जैसे कॉपर टी, ठीक है। कॉपर टी क्या होती है, कॉपर आयन रिलीज करती है, क्या करती है, कॉपर आयन रिलीज करती है। और ये कॉपर आयन क्या करते हैं, शुक्राणुओं की क्रियाशीलता को कम कर देते हैं, जिससे निषेचन की संभावनाएं ना के बराबर होती है। तो इस तरीके से अस्थायी विधियों में कौन कौन आ गया, अस्थायी विधियों में प्राकृतिक विधि आ गई, अस्थायी विधियों में प्राकृतिक विधि आ गई, इसमें रोध विधि आ गई, इसमें रासायनिक विधि आ गई और इसमें IUD आ गई। इसके बाद हम लोग डिस्कस करते हैं स्थायी विधि के बारे में। इसके बारे में, स्थायी विधि के बारे में। अब हम लोग आगे चलते हैं स्थायी विधि। स्थायी विधि इसको बोलते हैं बेटा परमानेंट मेथड। क्या बोलते हैं, परमानेंट मेथड। अब ये परमानेंट मेथड क्या होता है, इस विधि में भी, इस विधि को भी दो भागों में विभाजित कर दिया गया है, ठीक है। पहला, पहला पुरुष पुरुष नसबंदी और दूसरा महिला नलबंदी। ठीक है, पुरुष नसबंदी में क्या करते हैं, इस विधि में पुरुषों के, पुरुषों की शुक्रवाहिनी, शुक्रवाहिनी नलिका को काट कर बांध देते हैं, नॉट लगा देते हैं, बांध देते हैं। ये प्रशिक्षित डॉक्टरों के द्वारा होता है, इसीलिए इसको शल्य चिकित्सकीय विधि भी कहते हैं। अब जब शुक्रवाहिनी नलिकाएं बन गई हैं तो क्या होगा, शुक्राणु बाहर नहीं आ पाएंगे और अंडाणु से मिल नहीं पाएंगे, क्योंकि ये प्रशिक्षित डॉक्टरों के द्वारा होता है, इसलिए बेटा इसको हम लोग शल्य चिकित्सकीय विधि भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? शल्य चिकित्सकीय विधि, शल्य चिकित्सकीय विधि भी कहते हैं। और महिला नलबंदी में क्या करते हैं, इसमें महिलाओं की फैलोपियन ट्यूब को, फैलोपियन ट्यूब को काटकर बांध दिया जाता है, बांध दिया जाता है, जिससे अंडाणु शुक्राणु से नहीं मिल पाते और निषेचन की संभावनाएं ना के बराबर होती है। ठीक है, तो इस तरीके से आज इस चैप्टर को हम लोगों ने बहुत जल्दी एक one shot में रिवीजन कर लिया है। ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा, वीडियो को दोबारा देख लीजिएगा, साथ साथ अगर आवश्यकता हो तो उसके नोट्स बना सकते हैं और अच्छे से रिवीजन कर लीजिएगा। इन क्वेश्चंस, ये क्वेश्चंस आपको आने वाले परीक्षाओं में अवश्य मिलेंगे, तो एक बार इन पूरे चैप्टर्स को, इन पूरे क्वेश्चंस को अच्छे से रिवीजन कर लीजिए, साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि लगातार पेपरों तक इस तरह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मिलते रहेंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अच्छे से रहें, स्वस्थ रहें और मन लगा के पढ़ाई करें। धन्यवाद।